बर्दी कुरोना को देखती हुए एनिस्वई प्रदेश महास्चिव सुभान्शु कनोजिया और अन्य कारिकार्ताओं ने चात्रों के साथ गौर्वर्मेंट साइंस कॉलेज में पहले सांकित एक धना दिया और फिर प्रिंस्पल एल महूबिया को ग्यापन स्वपा और ऑफ प्रति दिन कॉरोना के पॉजिटिव की संख्या बढ़ रही है ऐसे में चात्र दहशत में है अता हमारी मांग है कि जैसे ऑनलाइन क्लासेश चल रही थी वैसे ही एक्जाम भी ऑनलाइन कराया जाए ना कि ऑफ लाइन आज मॉडल साइंस कॉलेज में गांदी जी की प्रतिमा के समेक्ष एक गंटे का सत्या गया रखा गया था हमारी चात्रों की मुख मांगी यही थी कि जो ऑफ लाइन एक्जाम कॉलेज साशन द्वारा लिया जा रहा है उसे इस्थाकित करके ऑनलाइन एक्जाम लिया जाए क्योंकि पिछले दिने ही कॉलेज केंपस के ही कोछ चात्रों को करोना पॉजिटिव आया गया था जिसकी पॉजिटिव की रिपोर्ट आज प्रिंस्पल महोदे के सामने हमने पेस कर चुकी है और यही अनुरोध किया है कि जो ऑफ लाइन एक्जाम है उसे इस्थाकित करके ऑनलाइन एक्जाम लिया जाए जिला अस्पताल की टीव ने 100 लोगों को चिनहित किया है और 100 वैक्सीन भी लगाए गए है हम आपको पता दे कि 20 मार्च 2020 में जब करोना का संक्रमन जबलपूर शहर में शुरू हुआ था तब इन ही बंदियों ने लगबग एक लाख मास्क बना कर जिला प्रशाशन को सौपा था इसलिए इनकी स्वास की चिंटा करते हुए यहां पर व्रहत स्वास्चिवर लगाया गया है और वैक्सिनेशन का कारेच चल रहा है प्रकाश स्विवास्तों साथ पधारे और उनके साथ जिलाएं सत्रने आज़ीज और पूरी टेम आई कारिकम का सुभारम हुआ और इस सिविर में ही कैदियों को वैक्सिनेशन का काम भी चालू किया गया जेल में लगबग दो हजार सजायाफ्ता और लगबग एक हजार अ सब्सक्राइब को आज चिन्नित किया गया है और सो टेके लेके आये हैं जिलाच किसालाई की टीम डाक्टर कुडारिया के नित्रत में हैं आज से वैक्सिनेशन का काम चालू हुआ है और ये काम दिरंतर जारी रहेगा तो सबसे पहले क्योंकि जेल विभाग फ्रंट वारि में आता है तो सबसे पहले 25 जिन्वरी को मुझे वेक्सिन लगी थी 20 फर्वरी को दूसरा टीका मुझे लगा और हमारे जेल के लगबग 200 कर्विचारी अधिकारियों को सब को टीका दो दो लग चुके हैं चूंकि हमारा स्टाप का काम पूरा हो चुका था परिजरों का का कर दो हुआ तो उसके साथ यह ने बंदी भाईयों के स्वास की चिंदा भी किया है क्योंकि यहीं इन्सान है और आपको याद होगा कि 20 मार्च 2020 को जब जबर्दपुर से ही कोराना प्रिष्ट हुआ था बतबसे इसमें तब यहीं कहती थे जिन्द सबसे पहले काटड के मा के सेहर को उपनब्द कराई से लगवग एक लाख मास्क नों ने दी सेहर को तो हमें लगा कि आवे हमें इनको भी इनकी चिंदा करें और आज से सासल की होजना के इनको लाब मिलना शुरू हो है थाना बेल बाग और क्राइम ब्रांच की सयुक्त टीम ने कारवाई करते हुए तहसीली चौक से एक आल्टो कार जिसका नंबर MP20 CF3970 है उससे एक वेक्टी को दो किलो गांजे के साथ पकड़ा है पकड़ा गया वेक्टी गुलजार ये गांजा कहा से लाया इसके साथ कौन-कौन लोग इस कारे में लिप्त हैं इस विशे पर पुलिस पूश्टाच कर रही है साथ ही पकड़े गया आरूपी के विरुद NDPS Act के तहत कारवाई करते हुए उसे मानिनी न्याले के समक्ष प सब्सक्राइस के साथ खड़ा गया है और आूपी गुल्यार के पुछ धनि रिद्वरे की जानुसारं नडी तेğर कारवाई गतर है घ्रपेल्थ किया गया है इसमें आरोपी गुल्यार ख़न कहांße गांजा लाया था किस से लाया है था इस सम्वन में जाच की जा रही उसको अनसार अनसारी के दरबारा दिया गया है क्राइम ब्रांच और माडो ताल थाना पुलिस के द्वारा गांजे की तसक्री में लिप्त महिला सही तीन आरुपियों को 28 किलो मादक पदार्थ गांजा जिसकी कीमत 3,30,000 रुपए है इसके साथ रंगे हाथों पकड़ने में सफलता हासिल हुई है दरसल मुबिल से सूशना मिली थी कि एक महिला दो वेक्तियों के साथ दीन द्यार बस स्टेंड नया पुल के पास खड़ी है जो की सफेद रंगे प्लास्टिक के चार थैलों में साडियों के अंदर काफी मातरा में मादक पदार्थ गांजा रखे हुए हैं और उसे बेचने क फिराक में है सूशना पर दबिश देते हुए पुलिस ने जब इनकी तलाशी ली तो बैगों में साड़ी के अंदर लिप्टे हुए पैकेट मिले जिने खोल कर चेक किया गया तो पैकेट में मादक पदार्थ गांजा बरा हुआ था जो पैकेटों में गांजा था उसका त पैस एक्ट के तहत कारवाई करते हुए उक्त गांजा कहां से आया कैसे प्राप्त किया गया इस समझ में पूशताज की जा रही है संबंदित जहां पर मुक्ति ने स्थान बताया था बस स्टेंड के पास वहां पर पहुंचे तो वहां पर जैसा हुलिया बताया गया था उस हुलिया के तीन लोग मिले उनसे जब पूशताज किया गया तो उसमें एक ने अपना सौरफ शोनी नाम बताया दूसरे ने अपना थे एक महिला भी थी उनके पास वाइट कलर के वैक्स थे जिसमें साडिया रखने थी चंजे हुआ अपन के तौरा करवई की गई साडियों के अंदर प्रॉपर तरीके से गांजे को पैक करके रखा गया था उसको निकाला गया और बैधानिक करवई की गई उनके प रायपूर कर्शिलियान का है और जो सौरव है त्रमोर्तिनगर गोहलपूर का है और यह महिला देवरी पनागर की है और यह समवते रायपूर से आ रहे थे अभी तो पुराना ऐसा कोई गाजे से संबंदित अपराद इसका नहीं मिला है एक आरोपी का मार्कीट का पनागर में मिला है प्रदेश की पूर वर्ति कमलना सरकार में विकास का चिंदवाडा मॉडल एक ही ना रहा था सरकार का पूरा खजाना वहीं खर्च हो रहा था इससे प्रदेश के अन्य विधान सबाशेत्रों की तरह पाटन में भी विकास कारे नहीं हो पा रहे थे यह आरोप पार्टन विधायक अजे विश्णोई ने मंगलवार को प्रेस कॉन्टरेंस में लगाए उन्होंने प्रदेश सरकार के एक वर्ष पूर्ण होने पर पार्टन विधानसभा शेतर में हुए विकास कारियों की जौनकारी दी उन्होंने पताया कि कटंगी में 27 मार्स से टेली मेडिसन सुविधा शुरू हो रही है मुख्यमंतर शिवरा सिंग चोहान इसका लोकारपन करेंगे अजे विश्णोई ने बताया कि प्रदेश में भाजपा की सरकार बनने के बाद तेजी से विकास हुआ है पाटन शेतर में डॉक्टरों की संख्या 5 से 22 हो गई है पाटन में सर्व सुविधा युक्त नया ओपरेशन थेटर ब्लड स्टोरेज यूनेट इस्थापित की गई है पाटन में 528 और कटंगी में 1228 पी-म आवाज तयार हो गए है हर घर नर्मदा जल पहुचाने की योजना अंतिम चरण में है पचास करोड की लागत से सडकों का निर्मान हो रहा है इस दोरान शिव पटेल भाजपा संभागी मीडिया प्रभारी रविंद्र पचौरी भी मौजूद रहे जब दोबारा 2018 में चौनाव जीर के विधायक बना सरकार कंग्रेस की थी कमलाज जी का नारा था सारा पैसर चलवाडा के लिए या कंग्रेस के लिए हमारे लिए कुछ नहीं काम रुप गया था जब दोबारा यह सरकार गई और हमारी सरकार परी इस एक साल में हम अपने पार्टन को विकास की घती फिर दे पाए हैं आज की तारिक में उत्व बताते हैं कि स्वास्त के छेत्र में हमने सबसे ज्यादा प्रगति करी है जहां सिर्फ पांच रखतर बचे थी आज हमापस 22 दंदर ड्राण करने जा रहे हैं पर्सों बोलिया का एक नए तोस पर्गतर और फ्राण करने जा रहे हैं वह कर पार रहे हैं पीनो नगर परसद में आज तारी के काम चल लाए हैं वहां के नालों के लिए गभर्य के सुधार के लिए वहां तो नए-दू समिधाय धुन बनाने के लिए पानी की पीने की समस्या को निदान करने के लिए एक सो पाँच पंचायतों में एक धब नल पहुंचाने का काम प्राइब हो चुका है तो इस साल में पूरा हो जाए प्राइमरी स्कूल इन स्कूलों की बिल्डिगों के तंकी रखवा के नल से सोचालाय में पानी पहुंचाना इसका काम भी प्राइब हो जाएगा और बाकी बचे हैं पूरे जबलपूर जिले के जतने गाओं हैं वहां तक घरगार नल से पहुंचाने के लिए धर्वधा जलक प्राइब हो जाएगा ये एक साल की चोटी की जाता आने आपके तंकी बेसक आपकी जो विधान सबाए आपने जो खाका दिखाया है मुख्यमंध्री आवास योजना के तीसरे चरण के अंतरगत आरक्षक और प्रधान आरक्षक के लिए 20 करोड 32 लाग की लागत से कुल 112 आवास ग्रह बहुमंजिला, सिविल नाइन जिबलपुर का निर्मान कारिय मध्यप्रदेश, पुलिस आवास और अदो संडशना विकास निगम द्वारा करवाय जा रहा है आरक्षक आवास ग्रहों में एक लिविंग रूम, दो बैडरूम, किचिन, ट्वालेट, वॉश एरिया और बालकनी का प्रावधान किया गया है प्रतेक आवास ग्रह का शेत्रफल 66.00 वर्ग मीटर याने की 710.40 वर्गफेट है बाहर के विकास कारियों में सीमेंट, कॉंक्रेट सडक, प्रवेश द्वार, सीवर लाइन, स्टीपी, लैंड स्कैपिंग, पार्किंग और जल प्रदाय के साथ, बाहे विद्धूती करण, सीसी टीवी कैमरा, चार लिफ्ट, डीजल, जनरेटर, फायर फाइटिंग, फायर निर्मान किया जाएगा, इस सुरक्षित परिसर का निर्मान होने के बाद, पुलिस विभाग के आरक्षक और प्रधान आरक्षक के साथी, अन्य कर्मिचारी एक सुरक्षित और सर्व सुविधायुक्त कैमपस में निवास करेंगे, जिससे उनकी कारिशमता में और व्रद जिबलपुर जोन, भगवत सिंग चोहान के विशिष्ट आतित्य और पुलिस अधिक्षक जिबलपुर सिधार भगुणा के गर्मा में उपस्यती में थाना सिविल लाइन के अंतरकत, आरक्षक और प्रधान आरक्षक आवास ग्रह निर्मान के लिए भूमी पूजन किया आज यहां सिविल लाइस शित में जो हमारा पुरहना आवासी परसत था, इसमें 112 क्वार्टर्स आरच्षकों के लिए, प्रधान आच्षकों के लिए, आठ इस्टोरी में यह भवन तैयार किया जाएगा और यह बड़े खुसी की बात है, हमारे पुलिसी रुहाग के करणचारियों के लिए बड़े खुसी की बात है, कि सिविल लाइस जो की जवलपुर का हरदा इस्तर है, और बहुती कौशली एरिया है, और हर तरीके स्रिश्दा संपन है, रेलवे स्टेशन वाकिंग तो ऐसी लोकिशन में, ऐसी सिट्विशन में, 112 क्वाटर हमारे आरच्चों को मिलना निश्चित रूप से ही बहुत गोरों की बात है, और इसके लिए मदबदेश हासन, मदबदेश पुलिस हाउसिंग गोड़ और हमारे छित के जो गधायक असो की इस्वरदास रुहाणी जी है, उनके प्रयातों से ये संपन होने जा रहा है, तो हम सब धन्यवाद ग्यापित करते हैं बहुत समय से यह कार यह लंबित था और आज उसका भूमी पूजन, आजी महदया, इसकी महदया के नेतरत में हम सब ने किया है मैं इस बात को मानता हूँ, कि जो हमारी सुरक्षा के लिए हमेशा तैनात रहते हैं जिन राद परिश्रम करते हैं अपनी जान की परवा किये बिना, उनके परिवार वाले बहुत अच्छे से रहें इस भाव को लेकर मानी मुख्यमंत्री जी ने पूरे प्रदेश में इस योजना को चालू किया कि उनके भवन अच्छे बने, वो अच्छे से जीवन जापन रखें, करें और अच्छे घरों में रहें इस भाव को लेकर मानी मुख्यमंत्री जी ने या जोजना मुले साउसिंग गोट के दोरा परारम की और उसका शुभारम आज हम यहां पर सिविल लाइन जैसे अच्छे एडिये में एनको एक अच्छा मकान मिलेगा इस बात की हमें खोशी है मैं बहुत-बहुत शुभामना देता हूँ आभार विक्त करता हूँ मानी मुख्यमंत्री जी का और यह जो बिल्डिंग बनेगी जह हमारे उन युवा आरख्षकों के लिए और आरख्षकों के लिए समर्पित करता हूँ मेरा मास्क मेरी सुरक्षा अभियान के तहए श्रीराम इंवार्मन्ट शोशल सर्विस एसोसियेशन के द्वारा मंगलवार की शाम साथ बजे छोटी लाइन गुरगपूर में जन जागरुपता करते हूए मास्क का वितरन किया गया साथ ही लोगों को समझाईश भी दी गई कि बिना मास्क के घर से बाहर ना निकले इस दौरान एक चीज और सामने आई जहां पर नगर निगम के सफाई कर्मी बिना मास्क और बिना गलफ्स के नजर आए जब उनसे इस विशे पर बातचीत की गई तो उनका ये कहना था कि हमें कोई मास्क और गलफ्स नहीं दिया जाता जब इसके बारे में सुपर्वाइजर से बात करनी चाही गई तो उसने ठेकेदार कमपनी को जिम्मेवार बताया जब ठेकेदार से हमने बात करना चाहा तो वो कैमरे के सामने आने से बच्टा रहा इन सफाई कर्मियों से हमने कडाई से जब पूश्टाच की कि बिना मास्के और बिना गलफ्स के कैसे सफाई करते हो तो इनका जवाब भी गोल मोल सा नजर आया बारहाल जहां नगर निगम स्वच्टा के लिए दिन रात एक कर रहा है वहीं उनके सुपरवाइजर और जिस कमपनी को सफाई का ठेका दिया गया है वो अपने कर्मियों के साथ किस प्रकार का वेभार कर रही है यह सोचने वाला विशह है फिलहाल संस्था ने इन सफाई कर्मियों को मास्क वितरित कर समझायश थी कि बिना मास्क के घर से बाहर ना निकलें क्योंकि आपकी खुद की सुरक्षा पहले जरूरी है और साथ ही साथ आपकी खुद की सुरक्षा के बाद दूसरों की सुरक्षा के लिए भी आपका मास् कोशा अध्यक्ष अमिश शुकला, सदस्य मम्ताराय और धनकर समाज के अनिल धनकर एवं महावर जीव पसित रहे जिनोंने सभी को जागरुक किया और मास्क वित्रित कर शपत दिलाई कि बिना मास्क के घर से बाहर नहीं निकलेंगे मेरा मास्क मेरी सुरक्षा के अंतरगत स्री राम एन्वायरमेंटल एस्विसेशन के अंतरगत धनकर समाज महासंग जबलपुर मद्द प्रदेश के द्वारा आम नागरिकों को और सभी भाईयों बेहनों को मास्क पहनने के लिए प्रेरित किया गया और उन्हें मास्क वित्रित भी किया गया जो लोग विदाउट मास्क यहां वहां घूम रहे थे उन्हें बलाके हिदायत दी गई और उन्हें मास्क प्रदान किया गया इस कार में स्री राम एन्वायरमेंटल सर्विस लिम्टेट का पहमूल योगदान था उसके लिए में उनका आभार वेक्त करता हूँ मास्क की सुरक्षा है मेरी मास्क मेरी सुरक्षा है